नमस्कार, मैं श्रेया शुक्ला और आप देख रहे हैं देश का सबसे भरोसेमंद डिजिटल चैनल VK news. चांद अब भारत से दूर नहीं है। 14 जुलाई को chandrayaan 3 भारत से लॉन्च कर दिया गया। अब 5 अगस्त तक chandrayaan 3 ऑर्बिट तक पहुंच गया है। इसरो ने दावा किया है कि 23 अगस्त के आसपास chandrayaan 3 चांद को फतेह कर लेगा। लेकिन अब इस बीच एक बड़ी खबर आ रही है कि रूस भी चांद पहुंचने की होड़ में लगा हुआ है। उसने भी अपना luna 25 launch कर दिया है और ऐसा दावा किया जा रहा है कि chandrayaan 3 से पहले luna 25 चांद पर पहुंच जाएगा। लेकिन आखिर बड़ा सवाल यह है कि 47 साल बाद, करीब 47 साल बाद आखिर रूस को जब chandrayaan 3 एक महीने बाद लॉन्च हुआ तो उसे चांद की याद अचानक कैसे आई? और ये सवाल ये है कि रूस आखिर chandrayaan 3 से पहले क्यों पहुंच जाएगा? इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है एग्जीक्यूटिव एडिटर दिवाकर विक्रम सिंह जी। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत सर। आपसे पहला सवाल, luna 25 क्या है और इसे भारत से इसका क्या लेना देना है?
श्रेया, सबसे पहली बात तो ये है कि हम आम दर्शकों को ये बता सकें कि ये जो मिशन है ये एक प्रक्रिया के तहत किसी भी देश का है।
जी।
कुल 5 ऐसे देश हैं जो इस मिशन में, इस तरह के मिशन में रहे हैं, खास करके chandrayaan में, चंद्रमा के मिशन में।
जी।
इसमें भारत है, रूस है, चाइना है, अमेरिका है, ब्रिटेन और जर्मनी की भी एक भूमिका रहती है और कुछ देश जो है वो सहयोगी की भूमिका में आकर के इन्हीं का सहारा लेते हैं।
जी।
आपने कहा कि ये एक होड़ है, मेरा ऐसा मानना है कि होड़ नहीं है, ये दोनों के अपने अपने स्पेस कार्यक्रम होते हैं और सबसे बड़ा स्पेस कार्यक्रम अगर चलता है तो इस समय 4 देशों में चलता है, वह है अमेरिका, रूस, चाइना और भारत।
जी। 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 जी।
सवाल यह है कि जब रूस का luna 25 chandrayaan चंद्रमा के मिशन में और इधर chandrayaan 3 हमारा पहुंचने की कवायद में है, और माना यह जा रहा है कि जो सतह पर जो वहाँ के पत्थरों और मिट्टी का जो नमूना लिया जाएगा लैंड रोवर, पहली बात तो हम अब आपको बताएंगे कि ये luna 25 क्यों कहा गया, मैं वो बाद में आता हूँ।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो मिशन है इसमें भारत और रूस जो है एक दूसरे को अपना अपना अनुभव आदान प्रदान करेंगे, क्योंकि आपको सबसे पहली बात ये जानकारी और आम दर्शकों को भी होनी चाहिए कि स्पेस टेक्नोलॉजी में भी रूस और भारत जो है वो रणनीतिक सहयोगी हैं और आने वाले समय में जब भी, अभी की जैसा कि आप देख रहे हैं कि यूक्रेन के साथ एक वॉर की स्थिति में है, इस तरह के जो मिशन होते हैं वो स्पेस मिशन जो है वो स्पेस वॉर की स्थिति में कहीं ना कहीं बहुत कारगर होते हैं, आपसी जो अनुभव होते हैं उसके आदान प्रदान पे।
जी। जी। जी।
हम ये न भूलें कि रूस और अमेरिका के सहयोग से जो 5 से 6 दशक पहले हमारा भी एक स्पेस मिशन या चंद्रमा का मिशन शुरू हुआ, इवन कि हम तो मंगलयान भी भेज चुके हैं, सफलता असफलता उसके मायने अलग हैं।
जी। बिल्कुल। जी।
उसमें दोनों के जो रिश्ते हैं, क्योंकि हम 4 दशक से अधिक समय तक एक रणनीतिक सहयोगी नहीं, एक भाई भाई की भूमिका में रहे, और आज भी देखिए कि यूक्रेन के मुद्दे पर भारत जो है वो रूस का साथ दे रहा है। तो ऐसे में ये होड़ वाली बात नहीं है। सवाल मुद्दा ये है कि किस तरीके से chandrayaan 3 इधर से पहुंच रहा है और luna 25 उनका उधर से जा रहा है। इसके जो अनुभव होंगे ये दोनों आदान प्रदान करेंगे, और आदान प्रदान करने की जहां तक बात आई है तो इस पे तो चाइना भी हमारे साथ जो है वो बातचीत करेगा। सवाल ये है कि भारत आज उस कतार में पहुंच गया है जिसमें हम नासा को ही नहीं बल्कि रूस सहित चाइना को भी बताएंगे कि स्पेस में, विशेष करके चंद्रमा में आपने जो कुछ भी खोजा है, जो कुछ भी पाया है, उसमें हमारा ज्ञान ये है। पहली बात। दूसरी बात, ये पूरी कवायद चल क्यों रही और आपका सवाल क्यों आया, क्योंकि दक्षिणी ध्रुव जो होता है, एक तो इक्वेटर होता है।
सर, हाँ, पहले मैं ये अपनी जनता के लिए एक सिंपल भाषा में, पहले तो सवाल ये है कि luna 25 आखिर है क्या, इसका इतिहास क्या है, इस पर आप।
मैं आपको बता दूं, मैं वही बताने जा रहा था कि ये लैंडर और रोवर है। लैंडर और रोवर की क्या भूमिका होती है कि जब सतह पर ये उतर जाएगा तो एक मानव का जो मूवमेंट होता है वो ये जो लैंडर और रोवर है, जो एक मशीन काम करेगा, जो ये यान से उतरे निकलेगा, ये पूरी तरीके से स्पेस का परीक्षण करेगा।
जी बिल्कुल।
ये एक यंत्र है जो वहाँ का फोटोग्राफी लेगा, वहाँ के नमूने लेगा।
जी।
तो this is lander और रोवर। तो ये luna 25 में जो एक यान के जरिए, सोयूज एक यान के जरिए जो है ये वहाँ पर भेजा गया है। जब वहाँ पर ये ऑर्बिट के बाद जब वो चंद्रमा के उसमें प्रवेश सतह पर उतर जाएगा तो ये लैंडर रोवर वहाँ पर मूव करेगा, उसकी भी तस्वीर आएगी। और हम ये ना भूलें, पहले आप पूरी बात सुन लीजिए, हम ये ना भूलें कि भारत के राकेश शर्मा जिस तरह से वहाँ पे उतर चुके, उसमें भी अमेरिका और रूस का बड़ा योगदान है।
जी। जी।
तो उसी प्रक्रिया में आज हम इतना आगे चले गए हैं कि हम अपना यान भेज रहे हैं और हमारा यान भी वहाँ से तस्वीरें भेजना शुरू कर चुका है एक एक मूवमेंट का।
जी।
वो लैंडर और रोवर वहाँ की सतह पर उतरेगा। और सतह क्या है? चंद्रमा के सतह पर कई बातें ऐसी बताई गई हैं कि वहाँ पर पानी है।
जी।
साउथ पोल, साउथ पोल मतलब मैं वही आपको समझाने जा रहा हूँ कि इक्वेटर पर अभी तक सारा मूवमेंट चला है।
जी।
किसी भी मिशन का, अमेरिका हो, रूस हो, चाइना हो, किसी का भी मिशन जो है अभी इक्वेटर पर हुआ है। साउथ पोल पर जब हमारा मूवमेंट या किसी भी देश का मूवमेंट चलेगा तो ऐसा माना जा रहा है, जो अभी तक के अनुभव स्पेस के मिले हैं किसी भी देश के, जिसमें भारत भी शामिल है, हमारे वैज्ञानिकों का, चाइना के वैज्ञानिकों का, रूस के वैज्ञानिकों का, स्पेस साइंटिस्ट की बात मैं कर रहा हूँ, अमेरिका के नासा का पूरा दावा है कि साउथ पोल पर पृथ्वी से भी बेहतर कंडीशन में पानी है।
वो उस पानी को लेकर के ऐसा नहीं कि हम जमीन में आएंगे। सवाल यह है कि जितना भी विकसित कोई देश हो रहा है, स्पेस टेक्नोलॉजी में वो कितना विकसित हो रहा है। हमने संकल्पना की है कि 21वीं शताब्दी के पूरा होते होते स्पेस में चंद्रमा पर हम मानव की बसावट कर सकेंगे, वहाँ जीवन बसर कर सकेंगे।
मतलब वह जीवन बस।
तो वो एक अपना अपना वो होगा कि बहुत महंगे उसमें उसका खर्चा आएगा।
हाँ।
वहाँ पर जाए तो व्यक्तियों को पानी की कमी ना खले।
हाँ।
उस खोज में ये लैंडर और रोवर बहुत कारगर होगा। ये होड़ है कि इस पर सबसे पहली जानकारी कौन दे, और इस होड़ में जो भी देश सामने आ जाएगा उसकी मोनोपोली बनेगी।
जी।
और इसी मोनोपोली को स्टैब्लिश करने की होड़ में रूस लगा हुआ है, जिसमें वो नासा से भी आगे जा करके कुछ करके दिखाना चाहता है। तो रूस उस भूमिका में है कि जब इस स्थिति में आज भी वो स्पेस टेक्नोलॉजी में न सिर्फ भारत या जैसे देशों के साथ और चाइना के साथ, तो वो इस समय दोस्ती की स्थिति में है।
जी।
हो सकता है कि अभी चाइना का भी कोई एक मिशन हो, ये मैं आपको आगे की जानकारी दे रहा हूं, और रूस और चाइना ज़्यादा जानकारी शेयर करें।
नहीं, तैयारी में है। जी बिल्कुल।
हो सकता है कि नासा की तरफ से भी कुछ भेजा जाए।
जी।
अब आप देखिएगा कि आगे आने वाले, ये मैं आपको आगे के इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, आगे आने वाले कुछ ही समय में एक दो मिशंस जो हैं वो रूस और चाइना की तरफ, चाइना और अमेरिका की तरफ से किए जाएंगे। लेकिन उद्देश्य सबका एक ही है, सतह पर पानी की खोज और इंसानों की बसावट की कोई स्थिति बने, उसमें कौन देश कितना इंफॉर्मेशन दे जिसमें बसावट की स्थिति को पैदा किया जा सके और उसको उसका समाधान किया जा सके।
तो ऐसा नहीं माना जा सकता कि जो पहले पहुंच गया वो अपना वर्चस्व वहां पर बढ़ाएगा।
निश्चित रूप से वर्चस्व कायम करने की कोशिश करेगा और ये चाहेगा कि उसके हिसाब से मूवमेंट हो। भारत जो है वो कम से कम इसमें आप थोड़ा सा राजनीतिक आधार देखिए, अमेरिका और रूस दोनों का रणनीतिक सहयोगी है। और ये बात मैं कह रहा हूँ, रणनीतिक सहयोगी कहते हैं जियोपॉलिटिकल जो सिनेरियो होता है, उस जियोपॉलिटिकल सिनेरियो में जो रणनीतिक सहयोगी होता है उसमें स्पेस टेक्नोलॉजी पर एक दूसरे के साथ इंफॉर्मेशन को शेयर करने के समझौते होते हैं, जो हमारा नासा के साथ भी है और रूस के साथ भी है।
जी।
इसलिए मैं बार बार कह रहा हूं कि रूस का ये इंफॉर्मेशन हमारे भी काम आएगा। लेकिन बात तुम्हारा बिल्कुल सही है कि अगर कोई मोनोपोली स्थापित करेगा तो वो तो पहले दावा करेगा ही, वो ये चाहेगा ही कि हमसे सहयोग ले, और उसका बहुत ज़्यादा फायदा, दूरगामी फायदा होता है।
हाँ जी। तो इतिहास के पन्नों में तो यही लिखा जाएगा, जो देश पहले पहुंचेगा उसी का नाम दर्ज होगा।
लेकिन श्रेय हमें नहीं भूलना चाहिए कि आज तुम ये सवाल कर रही हो तो इसके मायने हैं कि हम मानते हैं कि आज इतने विकसित देशों जिनकी स्पेस टेक्नोलॉजी यहाँ पहुँच सकी, हम यहाँ तक पहुँच चुके हैं।
जी। जी। जी।
हमारे 5 या 6 दशक के परिश्रम का ये परिणाम है कि अब हम किसी भी मूवमेंट पर एक बराबरी की दरकार होती है, अपेक्षा करते हैं एक देशवासी के रूप में, एक पत्रकार के रूप में।
बिल्कुल।
ये हमारी उपलब्धि है
जी। लेकिन एक सवाल सबके मन में है कि आखिर जब 14 जुलाई को chandrayaan 3 launch हुआ और ऐसा इसरो ने दावा भी किया है कि 24 अगस्त तक के आसपास chandrayaan 3 चांद फतेह कर लेगा, लेकिन 11 अगस्त को luna 25 launch किया जा रहा है और दावा किया जा रहा है कि हाँ, चांद chandrayaan 3 से पहले ही पहुंच जाएगा, तो क्या इसमें गणित क्या है, क्या ऐसी टेक्नोलॉजी वो यूज कर रहा है?
कि 23 को मुझे ऐसा लगता है कि कोई वैज्ञानिक बता सकता है, एक पत्रकार के रूप में जितना हमने अभी तक के मिशन को देखा है, मैं और उसको मैं आपको बता भी चुका हूँ कि इस तरह के मिशन में या इस तरह के मूवमेंट में जिस देश का महारत होता है वो उसको फ़ायदा मिलता है।
जी जी जी
और इतना बड़ा अंतर भी नहीं है 23 और 24 अगस्त का।
जी
तो हम बार बार कह रहे हैं कि हम नेक टू नेक फाइट की स्थिति में है।
जी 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 जी
पहले आप पूरी बात सुनिए, उसमें इसलिए वो पहुंचेगा क्योंकि वो डायरेक्ट वहां पर पहुंच रहा है, इनको ऑर्बिट में मूव करना पड़ेगा।
जी बिल्कुल
ये मूव करने में इनके जो है कुछ धन की भी बचत होती है।
बिल्कुल, कॉस्ट कटिंग होती है।
मैं ये धन की बचत, उसको कॉस्ट कटिंग हम नहीं कह सकते, वो उसमें और ये भारत के वैज्ञानिकों का कौशल है, ये कौशल है।
जी, शानदार बात है, ये शानदार बात है जी।
और इसमें ऐसा नहीं है कि हम पहले पहुंचे तब तो अमेरिका कह दे कि हम आप 2 दिन बाद छोड़ेंगे, हम आगे पहुंचा देंगे।
जी
मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा सिर्फ ये है कि साउथ पोल पर जो पानी की समस्या है और साउथ पोल पर जो जिस संभावनाओं की चर्चा की जा रही है श्रेया, उसमें सबसे पहले बाजी कौन मारता है, सारा मामला ये है।
जी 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 सर, मेरे साथ हमारे एडिटर टीम के अकबर अली इस समय मौजूद हैं, उन्हें इस बात की जानकारी है। अकबर, एक बार आप आ जाएं और हमें इसकी थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दें कि आखिर किस तरह से चांद पर जो chandrayaan 3 है वो कैसे टाइम क्यों लग रहा है, इस पर हम सवाल ये हमारा है अकबर अली से। प्लीज़ आप जल्दी आ जाएं और इस पर हमें जानकारी दिए, क्योंकि हमने उनसे बातचीत की और वो बहुत दिलचस्पी रखते हैं इस सब चीज़ों में।
हाँ, अकबर से अभी हम लोग जब एक एडिटोरियल चर्चा कर रहे थे श्रेया, तो अकबर का इंफॉर्मेशन जो है वो VK news के माध्यम से लोगों तक पहुंच जाना चाहिए।
बिल्कुल जी, हाँ जी
अकबर, जिस रफ्तार पर तुम चर्चा कर रहे थे वो सामान्य दर्शकों को बहुत अच्छा लग सकता है।
जी जी
श्रेया का सवाल मेरे ख्याल से यही हो सकता है कि chandrayaan की वो कौन सी खासियत है जो तुमको बहुत अच्छी लगी।
जी बिल्कुल।
जैसे कि बताया जा रहा है कि जो Russia है वो लूना को chandrayaan से पहले, chandrayaan 3 से पहले पहुंचने का दावा कर रहा है। उसकी वजह ये है कि हम Russia के मुकाबले हमारा जो बजट है वो कम है, तो उसके अकॉर्डिंग हम क्या कर रहे हैं, हम अर्थ के ऑर्बिट को एज अ फ्यूल यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि हमारा बजट Russia के मुकाबले उतना नहीं है कि हम डायरेक्ट लॉन्च कर दें पृथ्वी से chandrayaan की तरफ को। तो हम क्या कर रहे हैं कि पृथ्वी के ऑर्बिट का यूज़ कर रहे हैं। इसमें हम क्या करते हैं कि रॉकेट को लॉन्च करने के बाद पृथ्वी के ऑर्बिट में रखा जाता है, उसके बाद एक पर्टिकुलर पॉइंट पर हम उसे बूस्ट करते हैं, उसके बाद उसे एक राउंड कंप्लीट होने के बाद दूसरे पर्टिकुलर पॉइंट पर लाकर फिर से बूस्ट करते हैं, और इस तरीके से हम उस ऑर्बिट में स्पीड बनाने के बाद एक फाइनल बूस्ट के साथ हम chandrayaan की तरफ को लॉन्च करते हैं। तो ये टाइम टेकिंग होता है, लेकिन इसमें हमारा बजट Russia के मुकाबले कम है, तो वो चीज़ हमारे लिए बच जाती है। और दूसरा, हम जो लॉन्च कर रहे हैं हमारे पास उतना स्ट्रॉन्ग रॉकेट नहीं है Russia के मुकाबले, तो इसलिए हमें टाइम लग रहा है, क्योंकि हम पृथ्वी के ऑर्बिट में घूमने के बाद स्पीड बना रहे हैं, then हम chandrayaan की तरफ जा रहे हैं। और Russia जो दावा, ग्रेविटेशनल फोर्स को हम एज अ फ्यूल यूज़ कर रहे हैं, और इसीलिए, और chandrayaan को chandrayaan से पहले जो Russia पहुंचने का दावा कर रहा है, उनका कहना यह है कि हम डायरेक्ट पहुंचेंगे क्योंकि उनका बजट ज़्यादा है और वो फ्यूल भी उस तरीके से यूज़ कर पा रहे हैं।
नहीं तो कौन सा ऐसा फ्यूल मतलब ग्रेविटेशनल फोर्स?
पर हमारा बजट Russia के मुकाबले उतना नहीं है और ना ही हमारे पास उतनी स्ट्रॉन्ग टेक्नोलॉजी है, क्योंकि वो हमसे पहले डेवलप्ड है इसमें, भले ही हम आज आगे हैं पर वो हमसे पहले काफ़ी डेवलप्ड है हमारे मुकाबले।
फिर भी जी जी।
तो हम अर्थ के ऑर्बिट को एज अ फ्यूल यूज़ कर रहे हैं, वो फ्यूल को यूज़ करके डायरेक्ट पहुंचने की बात कर रहे हैं, इसीलिए उनकी बातों में वजन दिख रहा है कि हमसे पहले पहुंच जाएंगे। पर ये तो जब हमारा chandrayaan 3 पहुंचेगा इसरो के दावे के मुताबिक चांद पर, तब होगा ये।
खैर ये तो समय बताएगा कि कौन जल्दी पहुंचेगा कौन ये, लेकिन आपने जो गणित बताई है वो बेहद दिलचस्प है। लेकिन ये बात भले ही कम संसाधन है लेकिन हौसला बिल्कुल ज़्यादा है। और हाँ, ये आने वाला समय बताएगा कि जल्दी कौन पहुंचेगा और कौन नहीं। लेकिन सबकी निगाहें अब 24 अगस्त के आसपास टिकी होगी कि कब chandrayaan 3 चांद फतेह कर लेगा। तो हमने सभी की बातें सुनी। chandrayaan 3 अब 24 अगस्त के आसपास चांद फतेह कर लेगा। रूस पहले पहुंचेगा बाद में पहुंचेगा, ये अलग सी बात है। लेकिन सबसे दिलचस्प बात यह है, सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि अब भारत चांद के बेहद करीब है। हमारी पूरी चर्चा पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
VK news, राष्ट्र के नाम।